New Oxford Modern English Book, Class 7th, Chapter 8, Three Questions, Complete Explanation in Hindi. ये जो चैप्टर है Three Questions, इस Three Questions चैप्टर में एक राजा जो है वो सब लोगों से तीन क्वेश्चंस पूछना चाहता है और पूछता है, और जिसके बेसिस पे वो देश को, अपने किंगडम को अच्छे से चला सके। Before reading, in the story you are about to read, a king wants answer to some important questions. ये जो तीन क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं, who do you ask when you have questions? Who are the wisest people you know? And where else can we look for answers to important questions? It once occurred to a certain king. He always knew the right time to begin everything. एक बार की बात है, एक राजा के बारे में जो हम जो चाहता था कि वो उसे हमेशा पता रहे कि सही वक्त कब होगा कोई भी कार्य शुरू करने का। उसे कोई भी काम करना है तो अगर वो सही वक्त पे शुरू होगा तो उसका फल भी सही रहेगा। इसलिए राजा जानना चाहते थे कि राइट टाइम कौन सा होगा to begin everything. If he knew who were the right people to listen to, और राजा ये भी जानना चाहते थे कि अगर वो जानते हैं कि कौन इंसान है जिसकी बात हमने सुननी चाहिए, किसकी हमने बात सुननी चाहिए, किसकी नहीं, एंड हुम टू अवॉइड, और किसकी बात सुनने के बाद भी उसको अवॉइड करना चाहिए, उसकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए। And above all, if he always knew what was the most important thing, he would never fail in anything he might undertake. और इन सबसे ज़्यादा वो ये भी जानना चाहते थे कि सबसे ज़रूरी चीज़ कौन सी होती है उस वक्त पे करने की। अगर वो ये जान लेंगे कि किस वक्त पे कौन सी चीज़ ज़रूरी है तो वो ज़िंदगी में कभी भी फेल नहीं होंगे, या जो भी वो काम करेंगे उसमें उनको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। And this thought having occurred to him, और ये बात उनके जब दिमाग में आई, he had it proclaimed throughout his kingdom that he would give a great reward. फिर उन्होंने अपने पूरे किंगडम में, पूरे साम्राज्य, पूरे राज्य में प्रोक्लेम यानी अनाउंसमेंट करा दी कि जो मुझे मेरे इन तीन क्वेश्चंस का, इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का जवाब देगा उसे बहुत इनाम दिया जाएगा।
Reward to anyone who would teach him what was the right time for every action. उस पर्सन होगा, जो भी वो कोई इंसान या जो भी कोई होगा जो हमें ये सिखाएगा, जो हमें ये सिखा के जाएगा कि कौन सा सही वक्त होता है कोई भी काम शुरू करने का। And who were the most necessary people, और कौन इंसान हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। And how he might know what was the most important thing to do, और ये राजा कैसे जानेंगे कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इस वक्त या उस वक्त करने के लिए कौन सी है। जो भी ये चीज़ राजा को सिखा देंगे, राजा उन्हें बहुत बड़ा इनाम देंगे। And learned men, men came to the king, but they all answered this questions differently. बहुत होशियार, बहुत समझदार, वाइज, जो बहुत समझदार लोग होते हैं, वो एक के बाद एक राजा के पास आए उनके इन जवाबों को देने के लिए, पर सभी के जवाब एक दूसरे से बिल्कुल ही अलग थे। In reply to the first question, some to know the right time for every action, one must draw up in advance a table of days, months and year and must live strictly according to it. पहले क्वेश्चन के जवाब में कुछ लोगों ने कहा कि अगर हमको ये जानना है कि हमको पहला काम क्या करना है या सही टाइम कौन सा होगा कौन से काम करने का, तो उसके लिए हमको पहले प्लानिंग करनी चाहिए। एडवांस में ही हमने एक बना देना चाहिए कि हमने इतने बजे यही काम करना है। एक टेबल ड्रॉ कर लेना चाहिए, उसमें डेज यानी आज कौन सा दिन है, मंथ और ईयर में कब कौन सा काम है, ये इन एडवांस डिसाइड कर लेना चाहिए और उसी के हिसाब से स्ट्रिक्टली जीना चाहिए। Only thus said they could everything be done at its proper time. और यही करने से ये पॉसिबल है कि हर काम हम सही वक्त पे कर पाएँ। Other declared that it was to decide beforehand the right time for every action. पर कुछ लोगों ने बोल दिया कि ये पॉसिबल ही नहीं है कि हर एक्शन का सही टाइम हम पहले ही इन एडवांस डिसाइड कर सकें। But that not but that not letting oneself be absorbed in idle pastime. पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने टाइम को वेस्ट करते रहें, हम आइडल खाली बैठे रहें और अपने टाइम को बिना किसी मतलब के फालतू कामों में लगा दें। One should always attend to all that was going on. हर इंसान को हर बात पे हमेशा ध्यान देना ज़रूरी है जो उसके आसपास चल रहा है। And then do what was most needful. और आखिरी में डिसाइड करके हमको सब बातों पे ध्यान दे के ये डिसाइड करना चाहिए कि हमें क्या करने की ज़रूरत है। Other again said that however attentive the king might be to what was going on, कुछ हाँ, कि राजा कितने भी अटेंटिव हों, कितना भी ध्यान दे दें कि क्या चल रहा है, it was impossible for it was impossible for one man to decide correctly the right time for every action. कितना भी कोई अटेंटिव क्यों ना हो और राजा कितने भी अटेंटिव क्यों ना हो जाए, पर सही वक्त को उस काम के करने का राजा को पता रहे ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। But then he should have a council of wise man who would help him to fix the proper time for everything. पर कुछ लोगों ने कहा कि राजा ने एक कमेटी, एक बहुत सारे होशियार लोगों को बिठाना चाहिए जो उन्हें हमेशा मदद करते रहें ये बताने के लिए कि सही वक्त कोई भी काम करने का क्या है। But then again others said there were some things which could not wait to be laid for a before a council. पर इस पे भी कुछ लोगों ने बोल दिया कि कुछ चीज़ें तो ऐसी चीज़ें उसी वक्त ही करनी पड़ती है, उसके लिए हम इंतज़ार करें कि काउंसिल क्या जवाब देगा, हमेशा काउंसिल के लिए रुका जाए, ये पॉसिबल नहीं है। But about which one had at once to decide whether to undertake them और नॉट. कुछ तो ऐसे बातें होती ही है जो राजा को उसी वक्त डिसाइड करनी पड़ती है कि ये करना है कि नहीं करना है। अगर वो काउंसिल के लिए रुकेंगे और डिसीजन लेंगे तो हो सकता है वो डिसीजन बहुत लेट हो जाए। But in order to decide that one must know beforehand what was going to happen. उसके लिए राजा को कुछ भी डिसाइड करने के लिए ये भी पता लगाना ज़रूरी है कि आगे क्या होने वाला है। It is only magicians who know that, और ये तो सिर्फ जादूगर ही कोई बता सकता है। And therefore in order to know the right time for every action one must consult the magician. अब राइट टाइम पता लगाने के लिए तो पूछना चाहिए कि आगे क्या करना चाहिए। इस तरह के, के कई जवाब राजा के सामने आते जा रहे थे। Equally various were the answer to the second question. Second question के लिए भी बहुत सारे आंसर्स आए। Some said the people the king most needed were his councillors. कुछ लोगों ने बोला राजा को सबसे ज़्यादा उनके मंत्रियों की ज़रूरत है। अदर्स, कुछ ने बोला द प्रीस्ट की, पंडितों की। अदर्स द डॉक्टर, कुछ लोगों ने बोला राजा को सबसे ज़्यादा ज़रूरत डॉक्टर की है। While some said the warriors, warriors यानी सेना की, जो सिपाही हैं, लड़ाई लड़ते हैं उनकी। To the third question as to what was most important occupation, सबसे ज़रूरी काम क्या है? Some replied that most important thing in the world was science. कुछ ने बोला इस दुनिया के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है science. Others said it was skill in warfare. कुछ ने बोला सेना में हथियार चलाना, स्किल, स्किल्ड होना से अपनी जीत हासिल करने के लिए जो हम ट्रेनिंग लेते हैं उसको बोलते हैं स्किल, और वॉरफेयर यानी हथियारों की training. And others again that it was religious worship, और कुछ ने तो बोला भगवान की पूजा करना, धर्म को मानना ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। All the answers being different, the king agreed with none of them. सारे आंसर्स बिल्कुल अलग-अलग थे और सब एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे थे, अपोजिट थे, बिल्कुल अलग थे। तो राजा किसी बात पे राजा को सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। And gave the reward to none, और उन्होंने किसी को कोई प्राइज नहीं दिया। But it still wishing to find the right answer to his question, लेकिन फिर भी राजा के मन की जो जिज्ञासा थी, जो वो जानना चाहते थे कि सही जवाब क्या है, वो जानने की कोशिश कर रहे थे। He decided to consult a hermit. एक संत महात्मा जो अकेले रहते थे, अकेले अपनी लाइफ बिताते थे, लोगों का भला करते थे, उनसे राजा ने मिलने के बारे में। Widely renowned for his wisdom, और वो बहुत जाने माने हर्मिट थे जो कि अपनी समझदारी के लिए, होशियारी के लिए पहचाने जाते थे। The hermit lived in a the hermit lived in a wood which he never equated and he received none but common folk. जो हर्मिट थे वो जंगल में रहते थे, वो कोई बड़े लोगों से कुछ नहीं लेते थे और वो सिर्फ सीधे साधे सादे इंसानों से मिलते थे। वो कोई भी ऐसे बड़े राजाओं से मिलना पसंद नहीं करते थे। फोल्क यानी लोग, एफ ओ एल के फोक बोलते हैं उसको। कॉमन फोक यानी नॉर्मल पब्लिक जो होती है, उनके दुख दर्द दूर करने के लिए संत उनसे ज़रूर मिलते थे, पर बड़े-बड़े लोगों से न कुछ वो पाना चाहते थे न मिलना चाहते थे। He received none but common folk, वो सिर्फ कॉमन लोगों से ही मिला करते थे। ऑन सिंपल क्लोथ्स, अब उनसे मिलने के लिए राजा को समझ गया कि उनसे मिलना है तो राजा के वेशभूषा में तो नहीं जा सकते, तो राजा ने सिंपल से कपड़े पहन लिए। Before reaching the hermit cell, पहले हर्मिट के कमरे तक पहुंचने के पहले, सेल मतलब अ रूम। राजा संत तक के, उस हर्मिट तक के पहुंचने के लिए, उस फकीर से मिलने के लिए अपने घोड़े से भी उतर गए। He dismounted from his horse, and dismounted यानी उतर गए। And leaving his bodyguards behind went on alone. और उनके जो बॉडीगार्ड्स हमेशा उनके साथ रहते थे, उनको तो उनकी रक्षा करने के लिए उनको भी बोला आप यहीं रुको, और वो अकेले हर्मिट की झोपड़ी की तरफ चल पड़े। When the king approached, the hermit was digging the ground in front of his hut. जब राजा वहाँ पहुँचे, अप्रोच यानी पहुँचे, तो उस वक्त जो हर्मिट थे, जो संत थे, वो अपने घर के पास की एरिया में गड्ढा खोद रहे थे।
Seeing the king, जैसे ही उन्होंने राजा को देखा तो हर्मिट ने उनको रिस्पेक्ट करके बोला आइए, एंड वेंट ऑन डिगिंग। बस उनको रिस्पेक्ट दिया, उनको बैठने के लिए बोला और वो खुद गड्ढा खोदने में लग गए। The hermit was frail and weak. Hermit बहुत कमज़ोर थे। And each time he stuck his spade into the ground and turned a little earth, he breathed heavily. जिस भी वक्त जो हर्मिट है एक भी बार कुल्हाड़ी या जो कुदाल है वो ज़मीन में मारते तो उसी वक्त वो एकदम थोड़ी सी ज़मीन उससे निकलती, यानी बड़ा गड्ढा नहीं कर पाते, वो थोड़ी सी मट्टी निकलती, लेकिन हर स्पेड मारने पे, हर कुल्हाड़ी को मारने पे वो बड़ी बड़ी साँसें ले रहे थे, एकदम थक जा रहे थे। The king went up to him and said, राजा उठे और हर्मिट तक के गए और उनको कहा, I have come to you wise hermit, मैं आपके पास आया हूँ संत महात्मा जी, to ask you to come to ask you three questions, मैं आपसे तीन आया हूँ। How can I learn to do the right thing at the right time, मैं कैसे सीखूंगा कि सही वक्त सही चीज़ करने का कौन सा है। Who are the people I most need, कौन से ऐसे लोग हैं जिनकी मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। And to whom should I therefore pay more attention than to the rest, और अगर जो इंसान मेरे लिए ज़्यादा ज़रूरी है उसकी तरफ मैं ज़्यादा ध्यान दूं बाकियों के कंपैरिजन में। And what affairs are the most important and need my first attention, और किन चीज़ों पे मुझे पहले सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और मेरा ध्यान उन्हीं की तरफ जाना चाहिए। The hermit listened to the king but answered nothing. Hermit ने राजा की बातें सुनी पर कुछ जवाब नहीं दिया। He just spat on his hand and and recommenced digging. उसने अपने हाथों को दो मिनट के लिए रोका, फिर फिर से अपने हाथ चलाना शुरू कर दिए और वापस अपना काम खोदने का शुरू कर दिया। You are the king, राजा ने उन्हें कहा, हर्मिट संत महात्मा जी आप थक गए हैं। Let me take the spade and work a while for you, मुझे अपनी कुल्हाड़ी दे दीजिए, मैं आपके लिए कुछ देर के लिए काम करता हूँ। Thanks said the hermit. Hermit ने उनको thank you बोला and giving the spade to the king, और कुल्हाड़ी दे दी। He sat down on the ground, और वो संत माता महात्मा उनके सामने ज़मीन पे बैठ गए। When he had dug two beds, उसने काफ़ी बड़ी एरिया को डग कर दिया, गड्ढा कर दिया वहाँ पे। The king stopped and repeated his question. राजा फिर रुके और राजा ने फिर से संत महात्मा से कहा कि मैं आपके पास तीन सवाल पूछने आया हूँ, और तीनों क्वेश्चंस उन्होंने फिर से रिपीट करके संत महात्मा जी को बताया। The hermit again gave no answer. पर हर्मिट ने अब भी कोई जवाब नहीं दिया। But rose stretched out his hand for the spade and said, और वो लेकिन उसके बाद वो उठ के खड़े हो गए, अपना हाथ आगे किया और कुल्हाड़ी।
Rest a while and let me work a bit. अब थोड़ी देर आप आराम करो और मुझे काम करने दो। But the king did not give him the spade and continued to dig. पर राजा ने हर्मिट को कुल्हाड़ी नहीं दी, वो खुद ही खोदते रहे। वन आवर पास्ड, एक घंटा बीत गया, एक और घंटा बीत गया। The sun, sun began to sink. अब सुबह से शाम होने पे आ गई, सूरज डूबने लगा। Behind the trees and the king at last struck the spade. और जो किंग है उन्होंने स्पेड को रोक। राजा ने उस स्पेड को, उस कुल्हाड़ी को जमीन पर रख दिया और बोला, I came to you wise man for an answer to my questions. मैं आपके पास आया हूँ संत महात्मा जी, मुझे मेरे क्वेश्चंस के जवाब चाहिए। If you can give me none tell me so and I will return home. अगर आपके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है तो मुझे बोल दीजिए, मैं अपने घर चला जाता हूँ। Here comes someone running, let us see who it is. तो उसी वक्त एक आदमी दौड़ता हुआ वहाँ आया। तो हर्मिट ने कहा, चलो देखते हैं कौन है। The king turned around, राजा पलटे, and saw a bearded man come running out of the wood. एक दाढ़ी वाला आदमी दौड़ते हुए जंगल से बाहर आ रहा था। The man held his hand pressed against his stomach. उस आदमी ने अपने पेट पे जोर से हाथ पकड़ा हुआ था। The blood was flowing under them. उसके पेट से खून बह रहा था। When he reached the king, he fell fainting on the ground, moaning feebly. और वो जब राजा के पास पहुंचा तो वो गिर गया, बेफेंट हो गया, बेहोश हो गया और सिर्फ वो कराहने का आवाज़ कर पा रहा था। The king and the hermit unfastened the man's clothing. राजा और उस हर्मिट ने उसके कपड़े खोले। There was a large wound in the stomach. उसके पेट पे बड़ा सा जख्म था। The king washed it as best he could. राजा ने पहले उसको अच्छे से साफ bandage it with his handkerchief and with a towel the hermit had. और उसके बाद उसका बैंडेज किया अपने रुमाल से और हर्मिट के पास जो टॉवेल था उससे। But the blood would not stop flowing. पर खून बहना बंद नहीं हुआ। The king again and again removed the, राजा बार बार उसकी बैंडेजेस उतार रहे, bandages and soaked with warm blood. राजा बार बार बैंडेजेस उतारते, जो ब्लड में भर जा रही थी उसको वॉश करते और उसके वाउंड को क्लीन करके और उसको रीबैंड कर, रीबाउंड, उसके जख्म को साफ करके उसको रीबैंडेज, फिर से उस पर उसको रीबैंडेज कर देते। At last the blood ceased flowing. At last उसके जख्म से खून आना बंद हो गया। The man revived and asked for something to drink.
कुछ देर बाद उस आदमी को होश आया और उसने कुछ पीने के लिए मांगा। The king brought fresh water and gave it to him. Raja fresh पानी लेके आए, उसे पीने के लिए दिया। सन हैड सेट, तब तक कि सूरज डूब चुका था। And it had become cool, और मौसम एकदम ठंडा था। So the king with the hermit help hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. राजा और वो संत महात्मा दोनों मिलके उस जख्मी आदमी को झोपड़ी के अंदर लेके गए और उन्हें बेड पे सुला दिया। Lying on the bed the man closed his eyes and was quiet. बिस्तरे पे सोते ही वो आदमी काफ ने अपनी आंखें बंद कर दी, वो काफ़ी शांत था। The king was so tired with his walk and with the work he had done that he crouched down on the threshold and also fell asleep. जो राजा थे वो भी काफ़ी थक चुके थे क्योंकि वो पैदल वॉक किया था और दिन भर कुल्हाड़ी से उन्होंने खोदने का काम किया था। वो इतने थके हुए थे कि उन्हें पता ही नहीं पड़ा, एक कोने में ही वो पहले बैठे हुए थे, फिर वहीं पे ही सो गए। So soundly that he slept all through the short summer night. बड़े आराम। When he awoke in the morning, जब वो सुबह उठे, it was long before he could remember where he was. इतनी गहरी और अच्छी नींद आई थी कि पहले तो उन्हें याद ही नहीं आ रहा था कि वो कहाँ हैं। And who was the strange beard man lying on the bed, और वो आदमी जो सामने है वो कौन है जो सामने सोया हुआ है। And gazing intently at him with shining eyes, और वो राजा को घूर के देख रहा है, एक बिल्कुल इंटेंटली यानी जानबूझ करके बहुत अच्छे से देख रहा है और उसकी आंखें चमक रही थी। यहाँ पे ये आदमी है जो दौड़ते हुए जंगल से आया। यहाँ पे आदमी है जो दौड़ते हुए इधर जंगल से आया। ये जख्मी आदमी है जिसके पेट पे जख्म है, और राजा और जो संत महात्मा हैं जो उसकी सेवा के लिए उसके पास जा रहे हैं। Forgive me, said the bearded man in the weak voice. मुझे माफ़ कर, दाढ़ी वाले आदमी ने राजा को कहा। When he saw the king was awake and was looking at him, जब उसने देखा कि राजा उठ चुके हैं और वो उसकी तरफ देख रहे हैं। I do not know you and have nothing to forgive you for, said the king. मैं तो तुम्हें जानता ही नहीं और ऐसा कुछ है ही नहीं जिसके लिए मैं तुम्हें माफ़ करूं। You don't know me but I know you. तो उस आदमी ने कहा आप मुझे नहीं जानते पर मैं आपको जानता हूँ। I am that enemy of yours who swore to revenge himself on you. मैं वो दुश्मन हूँ जिसने आपसे बदला लेने की कसम खाई हुई है। रिवेंज यानी बदला, स्वोर यानी कसम खाई हुई है। Before you, because you executed his brother and seized his property, क्योंकि तुमने मेरे भाई को एग्जीक्यूट यानी फांसी दे दी थी या मार मरवा दिया था और उसकी प्रॉपर्टी अपने कब्जे में ले ली थी। I knew you To see the hermit. मैं जानता था कि आप हर्मिट से मिलने के लिए अकेले आए हैं। And I resolved to kill you on your way back. और मैंने कसम खा रखी थी कि जब आप वापस आओगे तो मैं आपको रास्ते पे ही मार दूंगा। But the day passed and you did not return. पर दिन पूरा बीत गया पर आप नहीं निकले बाहर, वापस नहीं आए। So I came out from my ambush to find you. So ambush का मतलब होता है एक जगह जहाँ पे किसी और को मारने के लिए छुपा जाए। सो मैं अपनी छुपने वाली जगह जहाँ से मैं निकल के आपको मारने वाला था वहाँ से बाहर आ गया। And I came upon your bodyguards. पर आपके बॉडीगार्ड्स ने मुझे देख लिया। They recognized me, वे मुझे पहचान लिए। एंड वाउंडेड मी, और मुझे जख्मी कर दिया। I escaped from them but should have bled to death. मैं उनमें से तो उनसे तो बच के आ गया पर मेरा इतना खून बह रहा था कि मैं मर जाता। And had you not dressed my wound, अगर तुमने आपने मेरे जख्म को लाया रहता। I wish to kill you and you have saved my life. मैंने कसम खा रखी थी कि मैं आपको मारूंगा और आपने मेरी ज़िंदगी बचाई। Now if I live and if you wish it, I will serve you as your most faithful slave. अब, अब अगर मैं ज़िंदा हूँ और अगर आप चाहते हैं मैं ज़िंदा रहूँ तो मैं अपनी पूरी ज़िंदगी आपका गुलाम बन के, आपका विश्वासु गुलाम, मैं आपका हर काम करूँगा, ऐसा बन के मैं आपके साथ रहूँगा। And will bid my sons to do the same. और अपने बच्चों को भी यही सीख दूंगा कि आपके सेवा हमेशा करें। फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दीजिए। The king was very glad to have made peace with his enemy so easily. राजा बहुत खुश हुए ये बात जान के कि उनके दुश्मन से इतना आराम से उनकी दोस्ती हो गई, उनके विश्वास पात्र बन गया। And to have gained him for a friend, और वो उनका फ्रेंड भी बन गया। He not only forgave him but said he would send his servants to attend him. राजा ने उसे माफ़ तो कर दिया पर साथ में ये भी कहा कि अपने सर्वेंट्स को भेजेगा और डॉक्टर को भेजेगा जैसे वो बिल्कुल ठीक हो जाए। And promise to restore his property, और उनको प्रॉमिस किया कि जो प्रॉपर्टी उन्होंने कब्जे में ली थी वो उसे वापस कर देंगे। Having taken leave of the wounded man, the king went out into the porch and looked around for the hermit. राजा ने उस जख्मी आदमी से बात करने के बाद घर के बाहर गए और हर्मिट को ढूंढने लगे। Before away, before going away, he wished once more to beg an answer to the questions he had put. वो जाने के पहले चाहते थे राजा से एक बार हर्मिट से वो अपने क्वेश्चंस फिर से पूछें। The hermit was outside on his knees sowing seeds in the beds that had been dug the day before. जो हर्मिट बाहर थे और अपने घुटनों पे बैठ के उस बेड पे जो पूरी जगह डग की गई थी उस पे बीज बो रहे थे जो एक दिन पहले ही राजा ने थे। The king approached him, राजा उनके पास गए और कहा, for the last time I pray you to answer my question wise man. मैं आखिरी बार आपसे मिन्नत करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे तीनों बातों क्वेश्चंस का जवाब दे दें। You have already been answered, said the hermit, still crouching on his thin legs. Wise man ने, हर्मिट ने कहा, राजा आपको आपका आंसर मिल चुका है। उस वक्त वो हर्मिट उसी वक्त भी ऐसे जैसे बच्चे नहीं घुटनों पे चलते हैं वैसे क्राउच होके, जैसे बच्चे घुटनों पे रेंगते हैं वैसे ही हर्मिट भी अपने पतले पैरों पे क्राउच करते हुए सीड्स डाल रहे थे बेड पे। And looking up at the king who stood before him, और राजा की तरफ देखते हुए उन्होंने ये बात कही कि आपके बातों का जवाब आपको मिल चुका है। How answered? What do you mean? Asked the king. कैसे मिला आंसर? आप क्या बोलना चाहते हैं? Do you not see? Replied the hermit. आप क्या देख? If you had not pitied my weakness yesterday and had not dug those bed for me, but had gone your gone your way, the man would have attacked you and you would have repented of not having stayed with me. क्या आप नहीं जानते कि कल अगर आपने मुझ पे दया नहीं दिखाई रहती और यहाँ ये बेड जो मैं खोद रहा था पूरा खेती के लिए उसे खोदने नहीं बैठ गए रहते तो आप वापस चले गए रहते। तो रास्ते पे जो आदमी आपका इंतज़ार कर रहा कर रहा था, the man would have attacked you, उस आदमी ने आप पे अटैक कर लिया रहता। And you would have repented of not having stayed with me, और तब आप पछताते रहते कि आप यहाँ मेरे साथ रुक ही क्यों न गए। So the most important time was when you are digging the beds. तो उस वक्त सबसे इम्पॉर्टेंट काम और सबसे इम्पॉर्टेंट टाइम आपका यही था कि आप गड्ढे को खोदो। Was the most important man, और मैं उस वक्त आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट था। And to do me good was your most important business, और मेरे साथ आप अच्छा चलो, मेरे लिए भलाई का काम करो, यही आपका इम्पॉर्टेंट काम था उस वक्त। Afterwards when that man ran to us, और जब वो फिर आदमी दौड़ के आया, the most important time was when you are attending to him, तो उस वक्त सबसे ज़रूरी टाइम था उसका ध्यान रखना। And if you had not bound up his wounds he would have died without having made peace with you. और अगर उस वक्त आपने उस टाइम को सही यूज़ नहीं किया रहता, उस आदमी के जख्म को नहीं सिया रहता, तो ये आदमी के साथ आपकी दोस्ती नहीं होती। सो ही वॉज उस टाइम पे वही आदमी तो आपके लिए इम्पॉर्टेंट था। And what you did for him was your most important business, और जो आपने उसके लिए किया वही आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट काम रहता। Remember याद रखो, there is only one time that is important now. एक ही चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, वो जो अभी चल रहा है। It is the most important time because it is the only time when we have any power. यही जो चल रहा है उसी का हमारे पास पावर है। जो बीत चुका है हमें उसका भी पावर नहीं है, जो आने वाला है उसके लिए भी हमारे पास कोई पावर ईश्वर ने हमें नहीं दिया है। The most necessary man is he with whom you are. सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वही आदमी है जिसके साथ आप हो। For no man knows whether he will ever have dealing with anyone else. कोई नहीं जानता कि इसके बाद फिर तुम उनसे कब मिल पाओगे। And the most important affair, और सबसे ज़रूरी काम है, is to do him good, और उसके लिए अच्छा करो, उसका भला करो, यही तुम्हारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है। For that purpose alone was man sent into his this life. के लिए ही इंसान को इस ज़मीन पर भेजा गया है। इस तरीके से वाइस मैन ने बिना ज़्यादा कुछ बोले राजा को प्रेजेंट की जो चल रहा है उसकी अहमियत समझा दी। This chapter is written by Leo Tolstoy.